नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। आज है 4 सितंबर, दिन शुक्रवार। तो चलिए बिहार के 15 बड़ी खबरों के बारे में आगे इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से सभी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में से ज़रूर पूछें और साथ ही अपने तरफ से एक प्यारा लाइक इस वीडियो को ज़रूर कर दें। बिहार में पिछले दिनों के मुकाबले कोरोना संक्रमण की संख्या में काफ़ी कमी आई है। अब रोजाना 2000 से कम मामले सामने आए हैं। बिहार में अब तक कोरोना महामारी की संख्या बढ़कर एक लाख बयालीस हज़ार एक सौ छप्पन हो गई है। बिहार में पिछले 24 घंटों में 1922 मामले सामने आए हैं। वहीं पिछले 24 घंटों में 13 लोगों की मौत हो गई है। अब तक कुल मरने वालों की संख्या 722 तक पहुंच गई है। राज्य में अब तक एक लाख तेईस हज़ार चार सौ चार लोग ठीक हो चुके हैं। वहीं पिछले 24 घंटों में 1803 संक्रमित मरीज स्वस्थ होकर घर लौटे हैं। वहीं दूसरी ओर कोरोना से जुड़ा हुआ ताजा अपडेट ये है कि बिहार सरकार के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री खुर्शीद अहमद की पत्नी का निधन कोरोना के कारण हो गया। अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री खुर्शीद अहमद की पत्नी कई दिनों से बीमार थी। उन्हें इलाज के लिए कोरोना डेडिकेटेड हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था। पटना एम्स में इलाज के क्रम में ही उनकी मृत्यु हो गई। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उनकी पत्नी के देहांत पर गहरा शोक व्यक्त किया है। असंगठित क्षेत्र के कामगारों के लिए एक अच्छी खबर है। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के तहत उन्हें प्रति माह तीन तीन हजार रुपये का पेंशन मिलेगा, जिससे बुढ़ापा आसानी से कट सकेगा। श्रम संसाधन विभाग इस काम को अंजाम देगा और इसके लिए आवश्यक प्रक्रिया प्रारंभ कर दी गई है। पहले चरण में जिले के इक्कीस हजार निबंधित मजदूरों का इस योजना से जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। निर्माण श्रमिक के अलावा घर के काम करने वाली मेड, ड्राइवर, प्लम्बर, दर्जी, रिक्शा चालक, धोबी, खेतिहार मजदूर इसका फायदा उठा सकते हैं। इस योजना के तहत रजिस्ट्रेशन के लिए जिन दस्तावेजों की आवश्यकता होगी उनमें आधार कार्ड, आईएफएससी के साथ सेविंग या जनधन अकाउंट, वैध मोबाइल नंबर व संपूर्ण आवासीय ब्यौरा की जरूरत होगी। अगर कोई 18 साल की उम्र में स्कीम से जुड़ेगा तो उसे पचपन रुपये प्रति माह जमा कराना होगा। इसी तरह उनतीस साल की उम्र वाले को सौ रुपये और 40 साल से ज़्यादा वाले उम्र को दो सौ रुपये प्रति महीने जमा कराने होंगे। अगली बड़ी खबर पटना से सामने आ रही है। प्रदर्शन कर रहे गेस्ट लेक्चरर पर पुलिस ने बरसाई लाठियां, जिससे कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। राजधानी पटना में इको पार्क के पास प्रदर्शन कर रहे गेस्ट लेक्चरर को पुलिस ने दौड़ा दौड़ा कर पीटा है। कुछ लोगों को हल्की चोटें आई है और कुछ को हिरासत में लिया गया है। पुलिस का कहना है कि मौके पर फोर्स की तैनाती की गई है। दंगा नियंत्रण वाहन को भी बुलाया गया है। दरअसल गेस्ट लेक्चरर समान काम, समान वेतन और परमानेंट नियुक्ति की मांग को लेकर इको पार्क के पास हंगामा कर रहे थे।
यहाँ से वे मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने जा रहे थे। पुलिस ने उन्हें रोका, लेकिन इसके बावजूद वे नहीं माने। इसके बाद सचिवालय थाना पुलिस ने उस पर लाठीचार्ज कर दिया। अगली बड़ी खबर, यूपी के कन्नौज में सड़क हादसा, बिहार से दिल्ली जा रही बस पलटी, 30 मजदूर घायल। बिहार से दिल्ली जा रही बस भीषण सड़क हादसे का शिकार हो गई। बेतिया के एक बस में 125 मजदूर सवार होकर दिल्ली कमाने जा रहे थे, लेकिन यूपी के कन्नौज के पास बस पलट गई, जिसमें 30 से अधिक मजदूर घायल हो गए। सभी घायलों को स्थानीय हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। बताया जा रहा है कि बस पलटने के साथ साथ बस में आग भी लग गई। हादसे के बारे में बताया जा रहा है कि बस का ड्राइवर नशे में था, जिसके कारण यह हादसा हुआ है। आज की सबसे बड़ी खबर, इस बार दुर्गा पूजा में नहीं स्थापित होगी मां की प्रतिमा। वैश्विक आपदा की मार व सरकार के निर्देश के इंतजार में दुर्गा पूजा की तैयारी आरंभ नहीं हो सकी है। बड़ी देवी की मारूफगंज व महाराजगंज पूजा समिति ने वर्तमान स्थिति को देखते हुए फैसला लिया है कि मूर्ति नहीं बैठाई जाएगी। कलश स्थापना, दुर्गा सप्तशती के पाठ व भगवती की फोटो रखकर पूजा अर्चना की जाएगी। स्थिति यह है कि दुर्गा पूजा में अब महज डेढ़ माह का समय रह गया है। धूम्रपान हुआ बिहार का यह जिला, डीएम ने दी जानकारी। बिहार के सुपौल जिले को धूम्रपान मुक्त जिला घोषित कर दिया गया है। इस बात की जानकारी सुपौल के डीएम महेंद्र कुमार ने दी है, क्योंकि आज जिला धूम्रपान मुक्त बन गया है। उन्होंने कहा कि इसके लिए तकरीबन चार पाँच साल से कार्य चल रहा था। बाढ़ प्रभावित इलाकों में क्षति का आकलन करने पहुँची आपदा की केंद्रीय टीम, ग्रामीणों से पूछा कितना मिला मुआवजा। गंडक नदी के बाढ़ से हुई बर्बादी का आकलन करने के लिए गुरुवार को केंद्रीय टीम गोपालगंज पहुँची। केंद्रीय जल एवं आपदा निदेशालय के निदेशक संजीव कुमार ने सुमन के नेतृत्व में टीम का बाढ़ग्रस्त इलाके में पहुंचकर बर्बादी का जायजा लिया। बाढ़ से टूटे हुए बाँध, क्षतिग्रस्त हुए सड़क, कृषि क्षतिग्रस्त हुए मकानों की स्थिति को देखा। बाढ़ से सर्वाधिक बर्बादी वेंकटपुर में होने के कारण केंद्रीय टीम सबसे पहले वेंकटपुर पहुँची, जहाँ राजापट्टी से हमीदपुर होकर कीर्तिपुरा पहुँचे। वेंकटपुर त्रासदी बीच क्षतिग्रस्त भवन एवं फसलों की क्षति का मुआवजा करने पहुँची केंद्रीय टीम के समक्ष ग्रामीणों ने प्रशासन के राहत और बचाव कार्यों की पोल खोल दी। कीर्तिपुरा गाँव में ग्रामीणों का नेतृत्व कर रहे समाज सेवी भानु मिश्रा ने केंद्रीय टीम के समक्ष डीएम से संपर्क पत्र को अविलंब ठीक कराने की मांग की। ग्रामीणों ने बताया कि तटबंध जब भी टूटता है तो उसे ठीक से मरम्मत नहीं कराई जाती है। केंद्रीय टीम ने ग्रामीणों से रिलीफ मिलने की बात पूछी तो लोगों ने बताया कि छह हजार की राशि पूर्ण रूप से भुगतान नहीं किए जाने की बात कही है।
तो अब पटना एयरपोर्ट से ही विदेशी की उड़ान भरने को रहे तैयार, मिलेगी हर तरह की सुविधा। बिहटा में प्रस्तावित अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट के निर्माण के बावजूद पटना एयरपोर्ट को भी अंतर्राष्ट्रीय उड़ाने के लायक बनाया जाएगा। यहाँ हर तरह की सुविधा होगी जो अंतर्राष्ट्रीय उड़ान भरने वाले एयरपोर्ट पर होती है। एयरपोर्ट परिसर को विस्तार देने के लिए निर्माण का काम शुरू हो गया है, लेकिन निर्माण कार्यों की धीमी गति की वजह से इसमें एक साल की देरी संभावित है। यानी अब 2022 में निर्माण कार्य पूरा न होकर 2023 में पूरा हो सकेगा। कोरोना के कारण मलमास मेला भी स्थगित, पंडा कमेटी करेगी पूजा। गया के सुप्रसिद्ध पितृपक्ष मेला के बाद अब कोरोना का ग्रहण राजगीर में लगने वाले मलमास मेला पर भी लग गया है। यह मेला 18 सितंबर से शुरू होने वाला था, जिस पर अब पाबंदी लगा दी गई है। दरअसल कोरोना के कारण थोड़ी सी भी लापरवाही बरतना मतलब काल को न्योता देना जैसा है, इसीलिए यह पाबंदी लगाई गई है। गोपालगंज में अपराधियों ने फिर आरजेडी नेता को गोली, घर के बाहर घटना को दिया अंजाम। अपराधियों ने एक बार गोपालगंज में आरजेडी नेता को गोली मार दिया है। आरजेडी नेता की स्थिति गंभीर बनी हुई है। सदर हॉस्पिटल में इलाज के बाद डॉक्टरों ने गोरखपुर रेफर कर दिया है। यह घटना नगर थाना कुकुरबुक्का गांव की है। घटना के बारे में बताया जा रहा है कि आरजेडी नेता सुरेश यादव अपने घर के पास ही टहल रहे थे। इस दौरान ही बाइक सवार अपराधियों ने गोली मार दी। गोली मारने के बाद अपराधी फरार हो गए। आसपास के लोगों ने उन्हें इलाज के लिए हॉस्पिटल लेकर चले गए। फतुहा पावर ग्रिड में लगी भीषण आग, कई इलाकों में बिजली गायब। पटना में फतुहा थाना के बुद्धू चक के इंडस्ट्रियल इलाके में स्थित बिजली पावर ग्रिड में यह भीषण आग लग गई थी। आग से कई इलाकों में बिजली गुल हो गई। बताया जा रहा है कि 50 एमवी के ट्रांसफर में 33 केवी के वायर में जर्क के कारण लोड प्रेशर से आग लग गई थी पूरे इलाके में, जिसके चलते बिजली को काट दिया गया था। बिहार के राजनीति में गर्माहट, जदयू के मंच पर नहीं दिखेंगे मांझी, सीट को लेकर फंसा हुआ है पेच। पूर्व मुख्यमंत्री और हिंदुस्तान आवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जीतन राम मांझी ने एनडीए में शामिल होने का ऐलान तो कर दिया, लेकिन अभी वे जदयू के मंच पर नहीं दिखेंगे। जदयू के साथ उनकी सीटों की पेच अभी भी फंसी हुई है। सूत्रों के मुताबिक मांझी की जदयू के साथ डील अभी भी चल रही है। मांझी खुद चुनाव नहीं लड़ना चाहते, लेकिन इसकी जगह वे विधान परिषद या राज्यसभा की एक सीट को लेकर अड़े हैं। बताया जा रहा है कि इसी एक सीट को लेकर मामला फंसा है। मांझी के लिए राज्यसभा या विधान परिषद की सीट पक्की नहीं होती तो वे कम से कम 12 विधानसभा सीट चाहते हैं। अगली बड़ी खबर सुशांत सिंह राजपूत आत्महत्या मामले को लेकर है। रिया और उसका भाई शोविक हो सकते हैं गिरफ्तार। सुशांत मौत मामले में सीबीआई की जांच जारी है। सीबीआई ने बुधवार को सिद्धार्थ पिठानी, केशव नीरज सिंह सैमुअल से लंबी पूछताछ की। इधर ड्रग्स सिंडिकेट में रिया चक्रवर्ती और उसका भाई शोविक चक्रवर्ती फंसते दिख रहे हैं।
दोनों के खिलाफ व्हाट्सएप चैट मिला है, जिसके आधार पर एनसीबी की जांच चल रही है। जिस तरह से दोनों के खिलाफ सबूत मिल रहे हैं, उससे साफ है कि दोनों ड्रग्स सिंडिकेट में गिरफ्तार हो सकते हैं। बिहार पुलिस दारोगा एसआई भर्ती मुख्य परीक्षा तिथि तय, जाने कब होगी परीक्षा। बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग ने दारोगा भर्ती मुख्य परीक्षा की नई तारीख का ऐलान कर दिया है। यह परीक्षा अब 11 अक्टूबर को होगी। बीपीएससी एसआई भर्ती लिखित परीक्षा 2020 को प्रदेश के 13 जिलों में आयोजित करवाया गया। यह परीक्षा दो शिफ्ट में आयोजित होगी। तो इसी के साथ ही आज के समाचार में इतना ही। डेली बिहार के बड़ी खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ में बगल वाले बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें, जिससे आपको नोटिफिकेशन में सारा न्यूज मिलती रहे।